नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Mayank education में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा Gk के बेहतरीन क्वेश्चन जो आपको हरियाणा के एग्जाम में सिलेक्शन दिलाने में मदद करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी में हरियाणा में लगभग कितने गांव थे जी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ रखा है 19वीं शताब्दी में हरियाणा में लगभग कितने गांव थे? तो इसका सही आंसर होगा 3000 गांव भाई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने ये क्वेश्चन कहीं भी नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में किस रियासत के शासक को लकवा मार गया था भाई? यह भी हरियाणा के पेपर में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो भाई किस रियासत के शासक को लकवा मार गया था? इसका सही आंसर होगा जींद रियासत के शासक को भाई। यदि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1802 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस की मृत्यु प्रदेश के किस स्थान पे हुई भाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जॉर्ज थॉमस की मृत्यु प्रदेश में किस स्थान पे हुई, तो इसका सही आंसर होगा बहरामपुर में भाई। मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, जो आपको सिलेक्शन में मदद करेंगे, ऐसे क्वेश्चन है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की स्थानीय भाषा में घर किसे कहा जाता है? बहुत, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई। हरियाणा की स्थानीय भाषा में घर किसे कहा जाता है भाई? ये क्वेश्चन एचएससी ने कम से कम 5-6 बार पूछा है, तो इसका सही आंसर होगा स्थानीय भाषा में घर गिरिपाद मैदानों को कहा जाता है। हरियाणा में स्थानीय भाषा में घर किसे कहा जाता है? गिरिपाद मैदानों को। ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर कराया करो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मृदा को हरियाणा में रोसली भी कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, किस मृदा को हरियाणा में रोसली मृदा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हल्की मृदा को भी। हल्की मिट्टी को क्या बोलते हैं हमें? रोसली मृदा कहा जाता है भाई। ऐसे क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं आपके लिए जो आपको एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में देखने मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में लगभग कितने प्रतिशत भाग पर नलकूपों द्वारा सिंचाई की जाती है जी? हरियाणा में लगभग कितने प्रतिशत भाग पर नलकूपों द्वारा सिंचाई की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा इक्यावन पॉइंट एक दो प्रतिशत भाग पर नलकूपों द्वारा सिंचाई की जाती है। ये क्वेश्चन भी अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट है भाई, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, नहीं लग रहे तो अनलाइक कर देना भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में चावल की खेती मुख्य किन भागों में की जाती है भाई? ये क्वेश्चन आपको यह क्वेश्चन आपको ऐसे देखना किस क्षेत्र में करनाल कैथल ऐसे कह सकते हैं, लेकिन पूछेगा मुख्य किन भागों में की जाती है तो आपका सही आंसर होगा उत्तर पूर्वी तथा मध्यवर्ती क्षेत्रों में हरियाणा में चावल की खेती की जाती है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे भाई, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन का पीडीएफ पाने के लिए अपने Telegram group Mayank education Sulchani के साथ जुड़ सकते हैं या व्हाट्सएप के साथ जुड़ सकते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में गन्ना उत्पादन किन क्षेत्रों में किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, सीधा पूछे कौन से जिले में तो हम आप बता सकते हो यमुनानगर, लेकिन क्षेत्रों में पूछे तो थोड़ा क्वेश्चन हार्ड हो जाता है। तो इसका सही आंसर होगा पूर्वी तथा उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में गन्ना उत्पादन हरियाणा में किया जाता है। अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन तब एग्जाम में आते हैं तो अपने साथ सिलेक्शन लेकर आते हैं भाई, ठीक है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो दोबारा फिर कहता हूँ लाइक और शेयर ज़रूर करें भाई और सपोर्ट करें चैनल को भाई, ठीक है। हरियाणा Gk की ऐसी बेहतरीन क्वेश्चन की पीडीएफ पाने के लिए आप अपने mayank education Sulchani Telegram group से भी जुड़ सकते हैं भाई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बलालपुर पेपर मिल की स्थापना कब हुई भाई? रिपीट करते हैं, बलालपुर पेपर मिल की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ उनतीस में बलालपुर पेपर मिल की स्थापना हुई जी। ये भी पेपर, ये भी, ये भी क्वेश्चन एचएससी ने बार बार रिपीट किया है भाई, कम से कम दो तीन पेपरों में भाई, ठीक है। आदि आपको हरियाणा में सिलेक्शन लेना है तो आपको हरियाणा Gk बिल्कुल मजबूत होनी चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन एच वन को राज्य में करनाल से शाहबादा, शाहबाद तक यातायात के लिए कब खोला गया जी? Most important question, N H one को राज्य में करनाल से शाहबाद तक यातायात के लिए कब खोला गया? तो इसका सही आंसर होगा सितंबर उन्नीस सौ अठानवे को एन एच वन को राज्य में करनाल और शाहबाद यातायात के लिए खोला गया था भाई। देखो भाई, ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है या इसमें कुछ कमी दिखाई दे रही है तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में कुल रेल मार्ग की लंबाई कितनी है भाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पूछ रखी है जी, अब की वर्तमान की नहीं 2015 के अनुसार बतानी है जी आपने। हरियाणा में कुल रेल मार्गों की लंबाई थी जी, इसका सही आंसर होगा 2015 अनुसार इकतालीस जीरो छः किलोमीटर भाई, इकतालीस सौ छः किलोमीटर हरियाणा में कुल रेल मार्गों की लंबाई थी भाई। ये क्वेश्चन आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट है जो आपकी हरियाणा Gk को मजबूती देंगे भाई, ठीक है।
तो आज के क्वेश्चन इस प्रकार थे। आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हो। एक क्वेश्चन और है जी, इस देखो, राज्य में लागू पहली योजना कितने वर्ष की थी? मोस्ट इंपोर्टेंट है जी। राज्य में लागू पहली योजना कितने वर्ष की थी भाई? इसका टाइम था जी केवल, इसका सही आंसर होगा एक साल जी। राज्य में लागू पहली योजना केवल एक साल की थी जी। मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, ये क्वेश्चन रह गए थे भाई एक दो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट श्रेणी में आते हैं भाई। राज्य में लागू पहली योजना कितने वर्ष की थी? आंसर होगा एक साल की भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाफिज का द्वितीय शिष्य, हाफिज द्वितीय किसके शिष्य थे भाई? इस ये क्वेश्चन इस प्रकार है, हाफिज द्वितीय किसके शिष्य थे? तो इस बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट, इसका सही आंसर होगा इनायत खान के शिष्य थे भाई। हाफिज द्वितीय किसके शिष्य थे जी? हाफिज द्वितीय थे भाई इनायत खान के शिष्य थे जी। यदि इन ऐसे हार्ड क्वेश्चनों की पीडीएफ आपको पाना है तो आप अपने व्हाट्सएप व्हाट्सअप नंबर या व्हाट्सअप ज्वाइन कर सकते हैं। तो नीचे दिए नंबर पर आप अपना नाम लिख के अपना मैसेज कर सकते हैं भाई। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने channel Mayank education Sulchani को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें भाई। आज के लिए इतना ही, thank you.